गुड मॉर्निंग बच्चों। आज मैं आपको प्रथमा पाठः पुनरावलोकन का अभ्यास कार्य कराने जा रही हूँ। आइए तो सबसे पहले शुद्ध उच्चारण के साथ इन शब्दों को पढ़ते हैं। फिर आप भी इसका उच्चारण कर अपनी नोटबुक में इन शब्दों को लिखिएगा। सबसे पहले बच्चों निवसंती। निवसंती का अर्थ है निवास करते हैं। शिष्यान, शिष्यों को, कुटियाम, कुटिया में, योगाभ्यासम, योग का अभ्यास। नदियों, दो नदियाँ, प्रवहतः बहती हैं। धेनु, दो गाय, आनयन्ति लाती हैं। अब है बच्चों एक पदेन उत्तर, एक पद में उत्तर दीजिए। ये प्रश्न लिखे हैं और इसके उत्तर हम सबको देने हैं। तो सबसे पहले ये फलम कहा ददाती, फल कौन देता है? तो इसका अर्थ है पिता। फलम पिता ददाति, पिता फल देता है। फलानी के ददंती, बहुत सारे फल कौन देते हैं? फलानी पितरः ददंती, बहुत सारे फलों को बहुत सारे पिता देते हैं। मुनयः कुत्र निवसन्ति, मुनि कहाँ निवास करते हैं? तो मुनयः आश्रमे निवसन्ति। शिष्यान कः पाठयति, शिष्यों को कौन पढ़ाता है? तो शिष्यान गुरुः पाठयति, शिष्यों को गुरु पढ़ाता है। माता का आनयति, माता क्या लेकर आती हैं? तो माता जलम आनयति, माता जल लेकर आती है। गोष्ठे का निवसन्ति, गोष्ठे में कौन निवास करते हैं? गोष्ठे गौशाला, तो गोष्ठे धेनवः निवसन्ति, गोष्ठे में धेनु बहुत सारी गाय निवास करती हैं। दधि कुत्र अस्ति, दधि दही कहाँ है? तो दही दधि पात्रे अस्ति, दही पात्र में है। मधूनि कुत्र सन्ति, मधु यानी कि शहद कहाँ है? तो मधूनि मधुकोशेषु सन्ति, मधु जो है मधुकोशों में है। और अब इसके बाद है बच्चों शब्द रूपाणी लिखत, यानी कि शब्दों के रूप को लिखें। तो सबसे पहले विभक्ति, एक वचनम, द्विवचन और बहुवचन, यानी कि ये जो शब्द दिए हैं पितृ प्रथमा विभक्ति का है, तो इसका एक वचन क्या है? पिता, द्विवचन पितरौ, बहुवचन पितरः।
मातृ शब्द दिया है और विभक्ति जो है वो प्रथमा है तो इसका एक वचन हुआ माता, द्विवचन हुआ इसका माता रो और बहुवचन हुआ इसका माता रहा। मुनि, जो विभक्ति दी गई है वो भी प्रथमा है और मुनि का प्रथम वो एक वचन जो है वो है मुनि और द्विवचन है मुनि और इसका बहुवचन है मुनि यहाँ। ऐसे ही बच्चों अगला दिया हुआ है मंजूषातः पदानि चित्वा वाक्यानि पूरयत, यानी कि जो ऊपर दिए गए हैं शब्द उनको वाक्यों में पूरिए, पूरिए माने भरिए, यानी कि ये खाली स्थान है, इसको हमको भरना है। तो सबसे पहले है धैनवाह निवसन्ति, धेनु गाय कहाँ निवास करती हैं? तो धैनवाह गोष्ठे निवसन्ति। अगला है माता आनियति, माता लाती है, तो क्या लाती है पता है? जलम आनियति। अगला है प्रवहतः, बहती हैं, क्या बहती हैं? नदियों। सही पहचान रहे हैं बच्चों आप लोग, बहुत समझदार हैं मेरे सारे बच्चे। दधिनी स्तः, दही है, कहाँ है बच्चों दही? पात्रयो, तो इसमें आएगा पात्रयो दधिनी पात्रयो स्तः। मुनियः निवसन्ति, मुनि लोग कहाँ निवास करते हैं? तो मुनियः कुटियाम निवसन्ति। अगला है गुरु निवसतः, गुरु कहाँ निवास करते हैं? तो गुरु आश्रमे निवसतः। तो इस तरह से बच्चों हमने आज पुनरावलोकन का अभ्यास कार्य किया। अगला अभ्यास कार्य अगले सेशन में आपको कराऊंगी। तब तक खुश रहिए, घर पर रहिए और पढ़ते रहिए।